हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के सेशन में बच्चों हम जानेंगे class of fire according to BIS। मैं ये कहूँ कि आग का वर्गीकरण according to Bureau of Indian Standard ने किस प्रकार अलग-अलग क्लास में जो है अलग-अलग प्रकार की आग को वर्गीकृत किया है। तो आइए बच्चों जानते हैं कौन सी क्लास में किस टाइप की फायर आएंगी। जो Class A Fire जो है उसमें बच्चों लकड़ी, paper, cloth, ईटीसी एटसेट्रा, इससे रिलेटेड जो आग है आपकी Class A Fire में जो है वो अकॉर्डिंग टू BIS आपकी रखी जाती है। Class B Fire में बच्चों flammable लिक्विड जैसे पेट्रोल, डीजल, किरोसिन, पेंट इत्यादि से लगी आग को Class B Fire में रखा जाता है। Class C Fire बच्चों फ्लेमेबल गैस जैसे LPG, acetylene, butane, methane, coal, hydrogen, इस प्रकार की गैसों में जो आग लगती है इसको Class C Fire में रखा जाता है। Class D Fire में बच्चों आपके flammable मेटल, ज्वलनशील अगर धातुओं में अगर आग लग जाती है तो उन धातुओं की आग को Class D Fire में रखा जाता है। जैसे बच्चों sodium, potassium, lithium etcetera, इन मेटल्स में अगर आग लग जाती है तो इनको Class D Fire में रखा जाता है। क्लास ई Fire में बच्चों electrical इक्विपमेंट में आ, अगर आग लग जाए, मैं कहूँ कि क्लास ई Fire जो होती है वो electrical फायर होती है, जैसे ट्रांसफार्मर, जनरेटर इत्यादि में अगर आग लग जाती है तो उसको क्लास ई Fire में रखा जाता है। किचन फायर बच्चों एक होती है, मतलब कुकिंग oil, फैट इत्यादि में अगर आग लग जाए, किचन फायर भी इसको कहते हैं, तो इसको क्लास एफ में रखेंगे। तो ये था बच्चों आग का वर्गीकरण। आग का आपको पता है बच्चों, आग लगने के लिए जो जरूरी तत्व है वो क्या, आपको फ्यूल, इसके अलावा उष्मा और आपके ऑक्सीजन, इन तीनों तत्वों से मिलकर बच्चों आग बनती है। तो वही आग अलग-अलग चीजों में लगती है, लेकिन उसको हम अलग-अलग क्लास में रखते हैं।